हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास नाइन्थ जिसका सब्जेक्ट है mathematics, इसकी वर्कशीट नंबर 32 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 22 September 2021। आज की वर्कशीट में बहुत आसान सा टॉपिक सीखने वाले हैं और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है पाइथागोरस थ्योरम। वर्कशीट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ यहाँ क्लियर करूंगी, ये पाइथागोरस थ्योरम जो है ना, पाइथागोरस का कंसेप्ट जो है, ये मैंने आपको एक सेपरेट वीडियो में भी समझा रखा है, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से एक बार ये कंसेप्ट अच्छे से समझ सकते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि children, you know that if one angle of a triangle is 90 degree then that triangle is known as a right angle triangle. In right angle triangle the side opposite to right angle is called the hypotenuse and this is the longest side among all sides. In figure 1, triangle ABC is a right angle triangle, right angle at vertex B, so AC is its hypotenuse. If measure of hypotenuse AC is B units and measure of other two sides are A unit and C unit, then according to Pythagoras theorem लिखा है। ठीक है, फिर लास्ट में यहाँ लिखा है in a right angle triangle square of hypotenuse is equal to the sum of square of two sides. क्या क्या है ये पूरा कंसेप्ट? देखो पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है वो यहाँ हम समझते हैं। हमारे पास जब एक राइट एंगल ट्रायंगल होता है ना, आपको इतना तो क्लियर है कि राइट एंगल ट्रायंगल का मतलब है कि उसमें एक एंगल जो है वो 90 डिग्री का होगा। ठीक है, इसको मैं नाम दे देती हूँ ए बी सी। अब हमेशा याद रखना कि जो 90 के सामने वाली साइड होती है ना, वो मेरी हाइपोटेन्यूज होती है और ये ट्रायंगल की सबसे बड़ी साइड होती है, लॉन्गेस्ट साइड। ठीक है, ये होता है मेरे पास परपेंडिकुलर और ये होता है मेरे पास यहाँ पर बेस। तो आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, जो पाइथागोरस थ्योरम होती है ना, वो क्या होती है मेरे पास, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर मतलब कि इस वाली साइड का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, मतलब कि इस वाली साइड का स्क्वायर प्लस इस वाली साइड का स्क्वायर। ये मेरे पास पूरी पाइथागोरस थ्योरम होती है। तो मैं ये कह सकती हूँ कि राइट एंगल ट्रायंगल में जो हाइपोटेन्यूज है वो क्या होता है, सम हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो है वो क्या होता है, sum of the square of two sides. ठीक है, तो वही चीज यहाँ पर लिखी हुई है। क्लियर यहाँ तक? उसके बाद आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, अब सीधा एक क्वेश्चन दे दिया है, लेट्स सॉल्व सम क्वेश्चंस। अब होता क्या है पता है क्या, यहाँ पर तीन चीजें एच बी और पी, तो कोई सी भी दो चीज आपको देगा, तीसरी आपको निकालनी है, ट्रांसपोज करके आप इजीली निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए जल्दी से हम अपने क्वेश्चंस को स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन मैंने यहाँ डाल दिया है, पहले देख लेते हैं। ट्राइंगल एबीसी है, राइट एंगल एट सी है, if AC is 5 and BC is 12, find the length of AB. जल्दी से ड्रॉ करते हैं पहले triangle ABC, right angle at C है, तो इसका मतलब जो सी वाला है ना उसको आप यहीं लिखोगे, बाकी ए और बी आपकी मर्जी, आप कहीं पर भी लिख सकते हो। ठीक है, आपको गिवन क्या है यहाँ पर, ए सी 5 दे रखा है और बी सी 12 दे रखा है, बी सी 12 दे रखा है, ए सी 5 दे रखा है। देखो 90 के सामने वाली हाइपोटेन्यूज है, तो इसका मतलब मेरे पास फॉर्मूला होता है हाइपोटेन्यूज का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो ये मेरे पास एच है, ये मेरे पास पी है, ये मेरे पास बी है, है ना। तो इसका मतलब एच का स्क्वायर मतलब ए बी का स्क्वायर और पी का स्क्वायर मतलब ए सी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर मतलब बीसी का स्क्वायर, ठीक है ना। ए बी का स्क्वायर ऐसे ही रहने दो क्योंकि आपको ये नहीं पता है, क्वेश्चन में यही आपको फाइंड करना है, ए बी स्क्वायर नहीं ए बी फाइंड करना है। ए सी आपके पास फाइव है तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा, बी सी आपके पास ट्वेल्व है तो ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा। तो ए बी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में यहाँ पर क्या आ जाएगा, फाइव का स्क्वायर फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर। तो ए बी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में यहाँ पर क्या आ जाएगा, one sixty nine, four plus five nine, two plus four six, हाँ ठीक है। अब वन सिक्सटी नाइन आपके पास किसका स्क्वायर होता है, वो आपके पास होता है थर्टीन का स्क्वायर, तो यहाँ आ जाएगा थर्टीन का स्क्वायर। स्क्वायर से स्क्वायर कट गया और ए बी आपके पास कितना आ जाएगा थर्टीन। आपको ए बी ही फाइंड करना था क्वेश्चन में और ए बी फाइंड हो चुका है। क्लियर है ना, आसान कंसेप्ट। चलिए अभी और क्वेश्चंस करेंगे ना, सब में पाइथागोरस ही लगनी है, बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फिर यहाँ क्या कह रहे हैं, in figure three triangle P Q R is right angle at Q, तो पी क्यू आपको फोर्टी दे रखा है, देखो राइट एंगल एट क्यू, तो ये आपके पास हाइपोटेन्यूज होगी, ये आपके पास परपेंडिकुलर होगा, ये आपके पास बेस होगा, ठीक है। इस बार आपको परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज गिवन है और आपको क्यू आर बेस निकालना है, ठीक है ना। तो देखो आपको पता है हाइपोटेन्यूज का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर होता है। हाइपोटेन्यूज मतलब कह सकती हूँ अब मैं फोर्टी वन का स्क्वायर, परपेंडिकुलर पता है मुझे फोर्टी, तो फोर्टी का स्क्वायर, बेस नहीं पता है तो बी का स्क्वायर ऐसे ही रहने दो, ठीक है। अब देखो यहाँ पर फोर्टी वन का स्क्वायर, तो आप क्या करो फोर्टी वन को फोर्टी वन से इंटू कर दो, तो कितना आ जाएगा वन सिक्स एट वन। अब फोर्टी का स्क्वायर फोर फोर जो सिक्सटीन होता है तो सिक्सटीन हंड्रेड प्लस का बी सी स्क्वायर ऐसी है, ठीक है। अब B C sorry B square ऐसी है, बी स्क्वायर निकाल लो यहाँ से, वन सिक्स एट वन में से सिक्सटीन हंड्रेड को माइनस कर दो तो एटी वन बचेगा बी स्क्वायर। तो बी कितना आ जाएगा आपके पास नाइन आ जाएगा, क्योंकि एटी वन जो है वो नाइन का स्क्वायर होता है। बी कितना है, आर क्यू को ही तो माना है बी, तो आर क्यू निकल के आ गया नाइन। क्लियर। चलिए तीन चार क्वेश्चंस हमें दे रखे हैं, इन्हें भी सॉल्व कर लेते हैं जल्दी से यहाँ पर। तो यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, triangle A B C is right angle at A, if A C is ten, A B is twenty four, find the length of B C. आसान है, सारे ही क्वेश्चंस आसान हैं आज के। सबसे पहली बात आपसे क्या कह रहा है, ट्राइंगल ए बी सी है, राइट एंगल है ए पे। तो आपकी बार एक ट्राइंगल आप यहाँ पर जब ड्रॉ करोगे ना, तो जो ए वाला नाम है ना, ये राइट एंगल ट्राइंगल है, आप इसको यहाँ लिखोगे, ठीक है। बी और सी आपका यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अब गिवन क्या क्या है, ए सी आपको टेन गिवन है, ये आपको टेन गिवन है, ए बी आपको ट्वेंटी फोर गिवन है, ठीक है। बी सी आपको यहाँ पर फाइंड करनी है। पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं, चलो यहाँ पर हम। तो देखो हम यहाँ पर हमें पता है पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग बी सी का स्क्वायर, क्योंकि ये हमारे पास एच होगी यहाँ पर, और ये हमारे पास पी होगा यहाँ पर, और ये हमारे पास बी होगा यहाँ पर, ठीक है। तो बी सी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में क्या होगा हमारे पास ए बी का स्क्वायर, आपको बी सी ही फाइंड करनी है ना क्वेश्चन में, हम्म। तो ए बी का स्क्वायर हो जाएगा प्लस में ए सी का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब ए बी मुझे यहाँ पर पता है ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर हो जाएगा, ए सी मुझे यहाँ पर पता है टेन, तो टेन का स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर आ जाएगा बी सी का स्क्वायर, ठीक है। तो बी सी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। देखिए पाइथागोरस थ्योरम में ना आप कोशिश कीजिएगा कि आपको स्क्वायर्स एटलीस्ट थर्टी तक तो याद हो, ठीक है, तो 24 का स्क्वायर आपके पास होता है 576, 10 का स्क्वायर आपके पास होता है 100, तो बीसी का स्क्वायर आपके पास यहाँ पर कितना निकल गया, वो निकल गया 676। अब 676 किसका स्क्वायर होता है वो भी आपको देखना पड़ेगा। तो 25 का स्क्वायर होता है 625, तो इसका मतलब ये 26 का होगा। तो जब आप क्रॉस चेक करोगे ना तो ये 26 का ही मिलने वाला है आपको। तो स्क्वायर से स्क्वायर कट गया, तो बीसी आपके पास कितना आ गया यहाँ पर 26 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में ही गिवन थी आपको इन्फॉर्मेशन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 में कह रहा है find the value of x in figure 4, इस एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो देखो 90 के सामने वाला आपके पास हाइपोटेन्यूज है, ये आपके पास बेस है और ये आपके पास पी है। इसका मतलब आपको क्या करना है, परपेंडिकुलर की लेंथ निकालनी है। तो चलो यहाँ पर लिख लेते हैं पहले ये वाला क्वेश्चन। तो ट्रायंगल मैं ड्रॉ ही कर लेती हूँ यहाँ पर एक। ये आपको एक्स दे रखा था 17 और 15 है, यहाँ पर आपको 17 सेंटीमीटर दे रखा है, यहाँ आपको 15 सेंटीमीटर दे रखा है, ये आपके पास 90 डिग्री है और पी क्यू आर, ठीक है। तो देखो अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम हम देखें तो पी आर का स्क्वायर जो है वो किसके बराबर होगा, पी क्यू के स्क्वायर के प्लस आर क्यू के स्क्वायर के बराबर होगा, ठीक है ना। तो पी आर मेरे को पता है 17, तो 17 का स्क्वायर हो गया, पी क्यू मुझे नहीं पता तो एक्स का स्क्वायर हो गया, आर क्यू मतलब का 15 का स्क्वायर हो गया। अब 17 का स्क्वायर जो होता है वो होता है 289, ठीक है, और 15 का स्क्वायर जो होता है वो होता है आपके पास 225। यहाँ पर एक्स का स्क्वायर ऐसे ही रहने दो, यहाँ पर आ जाएगा 225। अब 289 में से क्या कर दो, माइनस कर दो 225 को, इज इक्वल्स टू में एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब 289 में से 225 को माइनस करेंगे तो 64 आएगा और यहाँ पर एक्स स्क्वायर आएगा। 64 होता है मेरे पास 8 का स्क्वायर, यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर यहाँ कट गया तो एक्स कितना आ जाएगा 8। आपको एक्स की ही तो वैल्यू निकालनी थी, निकल गई 8। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 में आपसे क्या कह रहा है, triangle P Q R is a right angle at Q, if P Q is this, P R is this, find the length of Q R. सब में पाइथागोरस थ्योरम ही लगानी है। तो पी क्यू आर में आपसे कह रहा है राइट एंगल है क्यू पे, तो यहाँ पर लिखते हैं, तो एक ट्रायंगल बना लेते हैं पहले हम अपना पी क्यू आर। तो पी क्यू और आर, ठीक है। राइट एंगल एट क्यू आपसे कह रहा था, शायद क्यू ही है। पी क्यू आपको 35 दे रखा है तो यहाँ 35 लिख दिया। देखो ये आपके पास हाइपोटेन्यूज होगा, ये आपके पास परपेंडिकुलर होगा और ये आपके पास बेस होगा, ठीक है। इसके साथ साथ पी आर आपको 37 दे रखा है, पी आर ये आपको 37 दे रखा है। आपको क्या निकालना है यहाँ पर, क्यू आर निकालना है, इसका मतलब कि बेस आपको निकालना है। तो पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या होगा, पी आर का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में पी क्यू का स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर प्लस क्यू आर का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। पी आर का स्क्वायर मतलब 37 का स्क्वायर हो जाएगा, पी क्यू का स्क्वायर मतलब 35 का स्क्वायर हो जाएगा। क्यू आर नहीं पता है तो क्यू आर को फिलहाल के लिए आप ऐसे ही छोड़ दो। अब देखो जब आप 37 को 37 से इंटू करोगे ना तो आपका आंसर आएगा 1369, और जब आप 35 को 35 से इंटू करोगे ना तो आपका आंसर आएगा यहाँ पर 1225, ठीक है। और ये क्यू आर का स्क्वायर आपके पास ऐसे ही रहेगा। अब क्यू आर का स्क्वायर आप कैसे निकालोगे यहाँ पर, तो वो आपका निकलेगा 1369 माइनस 1225। तो 1225 को किससे माइनस करना है, 1369 से, तो आपका यहाँ पर क्यू आर का स्क्वायर बचेगा 144।
ठीक है, तो Q R square one forty four किसका स्क्वायर होता है, 12 का, तो 12 का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कट गया तो क्यू आर मेरे पास कितना आ गया यहाँ पर 12 सेंटीमीटर। आपको यही फाइंड करना था क्वेश्चन में। क्लियर? चलिए लास्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Triangle ABC is a right angle at B, if A B is this, B C is this, find the length of A C. Same वही क्वेश्चन है, सिर्फ नाम चेंज कर रहे हैं हर बार और यहाँ पर डिजिट्स चेंज कर रहे हैं। राइट एंगल एट बी है इस बार ट्राइंगल एबीसी, तो यहाँ पर कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पर बी लिखेंगे इस बार क्योंकि राइट एंगल एट बी था वो, और ए और सी मैंने यहाँ लिख दिया। ये मेरे पास हाइपोटेन्यूज हो जाएगा, ये मेरे पास परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये मेरे पास बेस हो जाएगा। क्या क्या मुझे गिवन है, ए बी मुझे 8 गिवन है तो मैंने यहाँ 8 लिख दिया, बी सी मुझे 6 गिवन है तो मैंने यहाँ 6 लिख दिया। हाइपोटेन्यूज निकालनी है मतलब, तो ए सी का स्क्वायर हाइपोटेन्यूज का square is equals to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर होगा आपके पास यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पर हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर नहीं हमें पता है, हाइपोटेन्यूज नहीं पता, छोड़ दो। ए बी मतलब 8 का स्क्वायर, बी सी मतलब यहाँ आ जाएगा 6 का स्क्वायर, 8 का स्क्वायर हो जाएगा 64, 6 का स्क्वायर हो जाएगा 36। यहाँ पर ए सी का स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, जब आप ए सी का स्क्वायर देखोगे तो वो आपके पास आ जाएगा 100। 100 किसका स्क्वायर होता है, वो आपके पास होता है 10 का स्क्वायर, तो उसको हमने यहाँ लिख दिया 10 का स्क्वायर। तो स्क्वायर से स्क्वायर कट गया यहाँ पर, तो ए सी कितना आ गया आपके पास 10 सेंटीमीटर। क्लियर? तो ये थे आपके पास चार क्वेश्चन पाइथागोरस थ्योरम पे ही। उम्मीद करती हूँ कि आपको पाइथागोरस थ्योरम बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगी, हो गई होगी, क्योंकि ये चारों क्वेश्चन उसी पे ही बेस्ड थे, क्वेश्चंस में लगानी भी आ गई होगी। अगर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ लीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपको वर्कशीट अच्छे से क्लियर हुई, अगर नहीं हुई, डाउट है तो वो भी कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा, ठीक है। इसी के साथ worksheet 32 कंप्लीट होती है। वर्कशीट नंबर 33 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.